हेलो एवरीवन, तो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ जो है आप लोग सभी के लिए है, जो भी आईटीआई के छात्र हैं उन्नीस इक्कीस सेशन के और साथ ही साथ जो बीस इक्कीस सेशन के छात्र हैं जिन्होंने जिनका कि रिजल्ट 28 फरवरी को यहाँ पे जारी हुआ था, उनके लिए गुड न्यूज़ है कि आप लोग सभी को यहाँ पे ग्रेस मार्क्स दे के जो पास किया जाएगा। तो जो भी छात्र Fail किए हैं आईटीआई में उन्नीस इक्कीस के सेकेंड ईयर और साथ ही साथ बीस इक्कीस के जो वन ईयर ट्रेड हैं या फिर सिक्स मंथ वाले ट्रेड हैं, उन सभी को यहाँ पे जो ग्रेस मार्क्स दे के पास किया जाएगा। तो इस वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा कितना ग्रेस मार्क्स आपको यहाँ पे मिलने वाला है, कितना नंबर यदि आपका कम है तो आप पास करेंगे, सारा कुछ इस वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने के पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, जो भी Fail हुए थे, जो भी ग्रीवेंस का इंतजार कर रहे थे, उन लोग सभी के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। तो ये देख सकते हैं आज के डेट पर यहाँ पर लेटर जो जारी हुआ है, आप लोग तीन तीन दो हज़ार बाईस के डेट में ये लेटर जारी हुआ है, ठीक है। इसमें देखिए मेन चीज़ जो बोला गया आपका वो क्या चीज़ है, देखिए सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं वन टाइम यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया गया है टू रेगुलर बैचेज, ठीक है। तो रेगुलर जो ट्रेनिंग उनको यहाँ पे वन टाइम रिलैक्सेशन दिया गया है। ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2021 अंडर सीटीएस यहाँ पे देख देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे मेन जो चीज़ है वो आपका ये है कि यहाँ पे देखिए आपका जो उन्नीस इक्कीस सेकेंड ईयर के छात्र हैं, ठीक है, और जो वन ईयर या सिक्स मंथ ट्रेड है आपका उन्नीस बीस इक्कीस, यानी वो रेगुलर बैच के सिर्फ यहाँ पे बात किया गया है, ठीक है। तो रेगुलर बैच जो उन्नीस इक्कीस के सेकेंड ईयर हैं, साथ ही साथ जो बीस इक्कीस के फर्स्ट ईयर हैं, उनको यहाँ पे जो है रिलैक्सेशन दिया गया है। और जिनका भी यहाँ पे ट्रेड थ्योरी में जो बच्चे चौबीस से लेकर बत्तीस नंबर लाए हुए हैं, ठीक है, चौबीस से लेकर बत्तीस नंबर जिनको है, इस बीच में जिनका नंबर है, उनको यहाँ पे प्रमोट करके थर्टी थ्री मार्क्स दे दिया जाएगा। आप लोग जानते होंगे थर्टी थ्री मार्क्स जो वो मिनिमम पासिंग मार्क्स है, जो कि यहाँ पे लाना ज़रूरी है, ठीक है। तो जिनको भी बाईस आपका चौबीस से लेकर बत्तीस के बीच में आ रहा है ट्रेड थ्योरी में, वो सभी यहाँ पे पास डिक्लेयर कर दिए जाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ यदि हम लोग बात करें यहाँ पे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस में, यदि आपको यहाँ पे बारह से लेकर सोलह मार्क्स आपका इस बीच में आ रहा है, ठीक है, और आप Fail हो गए हैं तो आपको यहाँ पे सत्रह मार्क्स दे के पास कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, यदि आपको बारह से सोलह के बीच में है और वो डब्ल्यू सी एस और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में, तो आप सत्रह दे के आपको पास कर दिया जाएगा। और यदि आप ट्रेड थ्योरी में चौबीस से लेकर बत्तीस के बीच में आपका मार्क्स आ रहा है, ठीक है, तो भी आपको यहाँ पे तैंतीस मार्क्स दे के पास कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो है एक बहुत ही बड़ा रिलैक्सेशन है आप लोगों के लिए। जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि बीस बाईस वाले सेशन को उस समय क्या किया गया था, उनको प्रमोट कर दिया गया था, उनको यहाँ पे सीबीटी नहीं देना पड़ा था ड्यू टू करंट अभी जो कोविड सिचुएशन चल रहा था उसके वजह से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन भी किया गया आपका, ठीक है, पेंडेमिक सिचुएशन होने की वजह से ऐसा डिसीजन यहाँ पे जो डिसीजन लिया गया है, ठीक है। तो आप लोग अब वेट कीजिए, फिलहाल अभी आपका रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ है, देखिए कब तक यहाँ पे अपडेट हो जाता है। लेकिन फिलहाल जो अपडेट है वो यही है कि सभी को यहाँ पे ग्रेस मार्क्स दे के पास कर दिया जाएगा, जिनका कि मार्क्स इस बीच में आ रहा है उनको, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। बीस बाईस वाले बच्चे जो हैं वो आप नहीं सोचिएगा कि हमको भी यहाँ पे ग्रेस दे के पास किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा गया ये सिर्फ उन्नीस इक्कीस सेकेंड ईयर के लिए है और आपका बीस इक्कीस के जो छात्र हैं फ़र्स्ट ईयर उनके लिए है, ठीक है। और बाकी बीस बाईस सेशन का इसमें कहीं पे भी जिक्र नहीं किया गया है, तो बीस बाईस वाले इसमें नहीं आएंगे, ठीक है। तो बीस बाईस वाले को आप लोग जानते हैं पहले ही आप लोगों को जो यहाँ पे ग्रेस, पहले ही आप लोगों का सीबीटी में आपको छूट दिया गया था, इसलिए हो सकता है कि बीस बाईस वालों को इसमें शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। जो भी अपडेट यहाँ पे दिया गया है तो जल्दी से आप लोगों ने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, जो भी आगे अपडेट आएंगे आपको यहाँ पे नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।